Hey guys, Sage here और इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं cell signalling की। Cell signalling बेसिक क्या है बेसिकली क्या है कि जब cell एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं, हम उस चीज़ को स्टडी करेंगे कि cell किस तरीके से एक दूसरे पे सिग्नल्स भेजते हैं, कैसे इंफॉर्मेशन ट्रांसफर करते हैं एक दूसरे पे। जैसे ये दो cell हैं, इनको एक दूसरे से कम्युनिकेट करने के लिए चाहिए तो किस तरीके से करेंगे। ये बेसिकली उसी तरीके से जैसे ह्यूमंस हैं, अब ये एक पर्सन वन है, इसको पर्सन टू को कुछ चीज़ें भेजनी है, तो ये किसी तरीके से कम्युनिकेट करेगा। हम बोल के कम्युनिकेट करेंगे, हम लिख के कम्युनिकेट करेंगे, किसी भी तरीके से हम कम्युनिकेट करेंगे। उसी तरीके से cell को भी कम्युनिकेट करने की ज़रूरत होती है। तो cell कैसे कम्युनिकेट करता है हम इस वीडियो में वो देखेंगे। तो हम इसमें टाइप्स देखेंगे क्या-क्या होते हैं, क्या-क्या इसमें चीज़ें रिक्वायर्ड हैं, क्या-क्या होती हैं cell signalling के लिए, और हम एक बहुत इंपॉर्टेंट signalling pathway देखेंगे जिसको बोलते हैं gpcr. gpcr क्या है? Basically G protein coupled receptor वाले जो पाथवेज होते हैं हम वो देखेंगे। बहुत सारी इंपॉर्टेंट लाइफ प्रोसेसेस में ये पाथवेज काम आते हैं। So let's begin. तो हम बेसिक cell signalling की स्कीम देखेंगे। तो बेसिकली आप ये एज्यूम करिए ये एक cell है हमारे पास, ये एक दूसरा cell है इधर पे। तो अब क्या होगा कि ये cell कुछ मॉलिक्यूल्स रिलीज करेगा। लेट्स जस्ट एज्यूम इसने कुछ मॉलिक्यूल्स रिलीज करे जो इसको इस cell में पहुंचाने हैं। तो अब ये वाला जो हमारे पास cell है, इसके cell के सरफेस पे कोई रिसेप्टर्स होंगे। रिसेप्टर बेसिकली उस मॉलिक्यूल को बाइंड करने में हेल्प करेंगे। ये कोई हमने एक रिसेप्टर बना दिया। तो ये जो मॉलिक्यूल्स दूसरा cell भेज रहा है, ये क्या होंगे हमारे, इनको बोलते हैं हम लिगेंड्स। ये होंगे लिगेंड्स और ये होगा रिसेप्टर। तो अब क्या होगा, ये जो मॉलिक्यूल है ये स्पेसिफिक इस रिसेप्टर के लिए होंगे। तो ये अब क्या करेंगे, ये आके इस रिसेप्टर पे बाइंड कर जाएंगे। तो ये मॉलिक्यूल हमने जैसे कहा कि अपने यहाँ पे बाइंड कर गए। अब इनकी बाइंडिंग से क्या होगा कि यहाँ पे कोई और प्रोटीन्स है, मान लीजिए इस वाले cell में कोई और प्रोटीन्स हमने रखे हैं, ये कोई एक अंदर इसके साथ कनेक्टेड प्रोटीन है, इस प्रोटीन में कुछ चेंज आएगा, तो इसमें चेंज आएगा तो ये प्रोटीन अपनी कॉन्फॉर्मेशन बदलेगा या कुछ और बदलेगा, तो ये इस प्रोटीन में कन्वर्ट हो जाएगा। इसके बाद क्या होगा, जब ये इस प्रोटीन से होगा तो ये प्रोटीन जो है ये किसी दूसरे प्रोटीन को एक्टिवेट करेगा। तो ये कोई दूसरा प्रोटीन है यहाँ पे, इसको एक्टिवेट किया। ऐसे करते करते चेन बनती जाएगी, जिस भी हिसाब से वो pathway चलेगा चेन बनेगी। एंड then इसकी वजह से क्या होगा, यहाँ पे कोई एक रिस्पॉन्स हमें मिलेगा। रिस्पॉन्स बेसिकली क्या हो सकता है कि यहाँ पे आ, कोई मॉलिक्यूल और रिलीज हो या कोई और प्रोसेस इसमें चलती हो। तो बेसिकली ये जो ट्रिगर हो रहा है ये इस रिसेप्टर पे बाइंडिंग से हो रहा है। तो मतलब इस cell ने कुछ लिगेंड्स भेजे, इसको सिग्नल किया कि ये कुछ करना है। लेट्स जस्ट एज्यूम इस cell को कोई एक मैक्रोमोलिक्यूल चाहिए, मान लो इसको कोई एक एक्स वाई जेड कोई सा भी एक मैक्रोमोलिक्यूल चाहिए, इसको उसकी रिक्वायरमेंट है, लेट्स रेड कलर का। तो इसने सिग्नल भेजा कि भाई मुझे इस वाले उसकी रिक्वायरमेंट है, यहाँ से रिस्पॉन्स हुआ, वो मॉलिक्यूल बनना शुरू हुआ और वो मॉलिक्यूल यहाँ से बाहर ट्रैवल कर दिया। इस cell ने वो मॉलिक्यूल बनाना शुरू किया, ये मॉलिक्यूल देन ये मॉलिक्यूल आके इस cell को मिल गया, जिस भी तरीके से मिलेगा। बट हम ये देख रहे हैं बेसिकली स्कीम क्या है, तो स्कीम यही है इसकी कि एक cell से या फिर दूसरी जगह से सिग्नल आते हैं, तो सिग्नल लिगेंड्स लिगेंड रिसेप्टर पे बाइंड करता है, रिसेप्टर से कुछ चेंजेस होते हैं, वो चेंज कैरी ओवर हो होके अलग अलग प्रोसेस से कैरी ओवर होके वो एक रिस्पॉन्स को इनिशिएट करता है, उस रिस्पॉन्स से उस cell में कुछ चीज़ें कुछ या कुछ प्रोसेस होती है। तो ये बेसिकली एक तरीका है cell signalling का। इसी के थोड़े बहुत मॉडिफिकेशंस होते हैं, वो हम आपको आगे बताएंगे। तो cell signalling के लिए क्या क्या चीज़ें ज़रूरी है, हमने बताया कि एक रिसेप्टर ज़रूरी है, रिसेप्टर मतलब जो किसी उसको रिसीव करेगा, और एक लिगेंड ज़रूरी है। इन दोनों की वजह से ही cell signalling पॉसिबल हो पाती है। ये लिगेंड आके रिसेप्टर पे बाइंड करता है, उस रिसेप्टर से कुछ रिस्पॉन्स बनता है। एंड इसके अलावा रिसेप्टर और लिगेंड के अलावा हमें कुछ प्रोटीन्स की ज़रूरत है, या जो भी एंजाइम्स है, प्रोटीन्स हो गए या एंजाइम्स हो गए जो cell में हमें मिलेंगे। तो इस तरीके से ये ये चीज़ें सबसे ज़्यादा रिक्वायर्ड हैं हमारे cell signalling के लिए। तो अब हम आगे देखते हैं कुछ टाइप्स ऑफ cell signalling क्या क्या होती है, और उसके बाद हम gpcr pathway को डिटेल में स्टडी करेंगे। तो हम बात करने जा रहे हैं टाइप्स ऑफ cell signalling की, किस किस टाइप्स की होती है। तो बेसिकली तीन टाइप की मेन signalling होती है हमारे जो बॉडी में होती है या किसी भी ऑर्गेनिज्म में होती है। तो सबसे पहली होती है पैराक्राइन, दूसरी होती है ऑटोक्राइन, तीसरी होती है एंडोक्राइन। अब ये क्या है, इनको जल्दी से समझ लेते हैं। तो पैराक्राइन signalling क्या है, बेसिकली जब cell एक दूसरे के बहुत पास होते हैं, इसको इस तरीके से अज्यूम करिए। मान लीजिए ये आप हैं और ये आपके कोई फ्रेंड है, आप उससे मिले अपने फ्रेंड से और आप बात कर रहे हैं एक दूसरे से किसी भी तरीके से, जैसे आप इंफॉर्मेशन एक्सचेंज हो रही है, आप बात कर रहे हैं, वो आपको कुछ बता रहा है, आप उसको कुछ बता रहे हैं, जस्ट अ कैजुअल कॉन्वर्जेशन। इसी तरीके से cell भी है, ये एक cell है, इसी की क्लोज विसिनिटी में एक दूसरा cell है और ये cell एक दूसरे से इंफॉर्मेशन एक्सचेंज कर रही है, उसको कुछ बता रहा है, ये उसको कुछ बता रहा है signalling जैसे मॉलिक्यूल्स के थ्रू। तो ये आपकी पैराक्राइन signalling होगी। दूसरी आपकी आती है ऑटोक्राइन signalling. अब ऑटो मतलब खुद से, तो ऑटो ऑटोक्राइन signalling कैसे होगी, ये cell है और ये cell अपने को ही कुछ सिग्नल भेज रहा है। बेसिकली इसका रियल वर्ल्ड एग्जांपल कैसे है, ये आप हैं और आप खुद को ही मोटिवेट कर रहे हैं किसी चीज़ के लिए, आप सोच रहे हैं कि मैं ये करूंगा, आप खुद को ही बता रहे हैं, जैसे आप खुद को मोटिवेशन होता है ना, हम सेल्फ मोटिवेट करते हैं खुद को, तो आप खुद को ही मोटिवेट कर रहे हैं कि भाई मेरे को ये करना है या मेरे को ये गोल्स कंप्लीट करने हैं, मेरे को ये है, तो आप अपने को बता रहे हैं वो करने को, तो खुद को आप सिग्नल कर रहे हैं, आप किसी थर्ड पर्सन को नहीं बता रहे हैं, आप खुद से बात कर रहे हैं। तो उसी तरीके से cell भी खुद से बात करता है, मतलब cell खुद को ही सिग्नल करता है कि भाई मेरे को ये वाला मॉलिक्यूल की ज़रूरत है या मुझे ये प्रोसेस करनी है। तो ये एक्स्ट्रा सेलुलर भी हो सकती है, इंट्रा सेलुलर भी हो सकती है। तो cell खुद को ही सिग्नल भेज रहा है, उसी को रिस्पॉन्ड कर रहा है। तीसरी आती है आपकी एंडोक्राइन signalling. एंडोक्राइन signalling क्या है? ये लॉन्ग रेंज है, ये लॉन्ग डिस्टेंस होगी, मतलब दो cell बहुत अलग अलग जगह पे हैं, वो कम्युनिकेट कर रहे हैं। एंडोक्राइन signalling का आपने नाम से समझ गए होंगे, ये आती है आपकी हार्मोन्स में। हार्मोन्स क्या है, बनते कहीं हैं, उसका रिस्पॉन्स कहीं पे आता है, तो उस तरीके से एंडोक्राइन signalling जो है ये बहुत लॉन्ग डिस्टेंस signalling होती है। समझ लीजिए आप यहाँ बैठे हैं, आप एक सिटी में हैं और आपका फ्रेंड बहुत दूर दूसरी सिटी में बैठा है, तो आप उसको कुछ मैसेज भेज रहे हैं, जैसे आप व्हाट्सएप के थ्रू भेज रहे हैं, आप बहुत लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन कर रहे हैं उससे, या वीडियो कॉल पे हैं उससे, या सिंपल वॉइस कॉल पे, या उसको ईमेल भेज रहे हैं, तो इस तरीके से। तो ये तीन जो signalling के टाइप है, पैराक्राइन, ऑटोक्राइन, एंडोक्राइन, ये तीन मेन signalling के टाइप हैं। अच्छा, इसमें और भी अलग-अलग तरीके आते हैं, मतलब इन्हीं के कुछ डेरिवेटिव है। जैसे एक इंपॉर्टेंट एग्जांपल हम देख लेते हैं, वो है साइनेप्टिक signalling. साइनेप्टिक signalling क्या है? बेसिकली क्या है, हमारी जो नर्व्स होती है, नर्व की एंडिंग्स जो होती है, नर्व की एंडिंग्स को हम बोलते हैं साइनैप्स। तो यहाँ पे इन जगहों पे ये जो एरिया होता है, ये इसका ये साइनैप्स होता है। तो साइनैप्स पे क्या होता है, यहाँ पे भी signalling होती है। बेसिकली कैसे होता है कि यहाँ से कुछ मॉलिक्यूल्स या न्यूरोट्रांसमीटर्स सिक्रीट होते हैं, वो न्यूरोट्रांसमीटर्स अगले न्यूरॉन में या अगले उसमें कुछ ना कुछ रिस्पॉन्स इलिसिट करते हैं। तो ये आपकी साइनेप्टिक signalling हो गई। इसी तरीके से एक और चीज है कि cell टू cell कांटेक्ट वाली signalling होती है। वो कैसे होती है वो भी मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ। Cell to cell contact, basically इसमें cell कांटेक्ट में, ये बाद में हम पढ़ेंगे इम्यूनोलॉजी में, एक सिंपल एग्जांपल मैं आपको दे देता हूँ। वो ये है कि हमारी बॉडी में एक नेचुरल किलर cell होता है, एनके cell उसे बोलते हैं। तो एनके cell क्या होता है, एक तरीके से वॉचमैन टाइप का है, समझ लीजिए, वो चेक करता रहता है, वो मतलब आपका ये उस पर रिसेप्टर्स होते हैं अलग अलग, तो वो चेक करता है हेल्दी और अनहेल्दी सेल्स के लिए या इन्फेक्टेड सेल्स के लिए। तो ये एनके cell हमारा है, तो वो जा जाके क्या होता है, जो नॉर्मल सेल्स पे बाइंड करता है, अलग अलग जो सेल्स हैं, तो वो सेल्स पे बाइंड करता है, तो उन रिसेप्टर्स को चेक करता है कि भाई ये cell में वो वाले रिसेप्टर्स प्रेजेंट है या ये cell इन्फेक्टेड है या हेल्दी है, इस तरीके से वो चेक करता है। और अगर वो cell हेल्दी नहीं होता है या वो इन्फेक्टेड होता है, लेट्स से वो ट्यूमर है या वायरस इन्फेक्टेड cell है, अब वो पहचानेगा कैसे? क्योंकि काफ़ी सारी डिजीज में क्या होता है, उसके जो रिसेप्टर्स होते हैं इन्फेक्टेड cell के, वो खत्म हो जाते हैं, तो वो उस cell को डिटेक्ट नहीं कर पाता है। तो इस तरीके से वो उस cell को पह-, पहले ही किल कर देता है नेचुरल किलर cell, इसीलिए इसको एनके cell बोलते हैं। इम्यूनोलॉजी में आता है ये, मैं जब इम्यूनोलॉजी के वीडियोस बनाऊंगा उसमें आपको बताऊंगा। फिलहाल ये आपका cell टू cell signalling है, ये cell इस cell को किल करने के लिए फिर यहाँ से कुछ मॉलिक्यूल्स रिलीज करता है, इस तरीके से ये चलता है। तो ये बेसिक cell signalling के टाइप्स हो गए। अब हम बात करेंगे gpcr pathway की। तो हम बात करते हैं gpcr की। gpcr बेसिकली क्या है? G protein coupled receptor, G protein coupled receptor.
अब ये होता क्या है, इसको एक बार देख लीजिए। लेट्स अज्यूम ये हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, तो इसमें ये जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर लगा रहता है। तो बेसिकली वो क्या है, एक रिसेप्टर मॉलिक्यूल रिसेप्टर है यहाँ पे। इस रिसेप्टर से जो जुड़ा हुआ है, ये रिसेप्टर कैसे है, ये सेवन ट्रांस मेम्ब्रेन अल्फा हेलिक्सेस है। मतलब अल्फा हेलिक्सेस जो स्ट्रक्चर होता है प्रोटीन का, उस टाइप से ये है और ये पूरे मेम्ब्रेन में स्पैन करता है। इसकी जो साइटोसोलिक साइड भी होता है, यहाँ पे इससे जुड़ा रहता है जी प्रोटीन। अब जी प्रोटीन क्या एक स्पेशल टाइप का प्रोटीन है जिसकी तीन सब यूनिट्स होती हैं। एक होती है अल्फा और बाकी दो सब यूनिट्स उसकी होती है बीटा और गामा। तो ये हो गई इसकी, ये बीटा सब यूनिट हो गई, ये गामा सब यूनिट हो गई। अल्फा सब यूनिट की खासियत क्या होती है कि अल्फा सब यूनिट अपने पे जीडीपी बाइंड करता है। जीडीपी मतलब गुआनोसिन डाइफॉस्फेट। तो अब क्या होता है इसमें signalling का pathway बेसिकली है कैसा कि अगर ये रिसेप्टर है तो कोई लिगेंड है हमारे पास, मान लीजिए कोई लिगेंड है, ये लिगेंड आ रहा है, तो ये लिगेंड जब इस रिसेप्टर पे बाइंड करता है तो कुछ कॉन्फॉर्मेशन चेंज होता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि जो इसकी कॉन्फॉर्मेशन चेंज हो जाती है। तो ये जो अल्फा सब यूनिट है, अल्फा सब यूनिट अपना जीडीपी हटा के यहाँ पे एक्सचेंज हो जाता है जीटीपी से। जीटीपी मतलब गुआनोसिन ट्राइफॉस्फेट। अब जीटीपी जब इस पे लग जाता है तो इसकी वजह से इसमें क्या होता है, अल्फा सब यूनिट आपकी डिसोसिएट हो जाती है बीटा और गामा सब यूनिट से। ये अल्फा सब यूनिट हो गई, ये बीटा और गामा सब यूनिट हो गई, ये अलग है गामा सब यूनिट, बीटा सब यूनिट, और अल्फा सब यूनिट पे आपका जीटीपी बाइंड हो गया। इधर पे हमने जीटीपी कर दिया। अब ये जो अल्फा सब यूनिट होती है, GTP binded alpha sub unit further और किसी एक प्रोटीन को, कोई दूसरे प्रोटीन को, किसी और प्रोटीन को ये सिग्नल करती है। इसी तरीके से ये प्रोटीन किसी दूसरे प्रोटीन को सिग्नल करता है, ऐसी ये दूसरे को एक्टिवेट करता है। ऐसे करते करते एक्टिवेट करके जो हमें रिस्पॉन्स चाहिए होता है, बेसिकली लास्ट में क्या होता है कि ये रिस्पॉन्स हमारे न्यूक्लियस तक पहुंचता है। ये अगर हमारा न्यूक्लियस है तो यहाँ पे डीएनए है हमारा, तो हमें क्या चाहिए, हमने ट्राई ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन हमें वो चाहिए, तो वो उस जीन को एक्सप्रेस करने के लिए ये रिस्पॉन्स यहाँ से यहाँ पहुँचता है। तो ये उसे बताता है कि भैया हमको ये रिस्पॉन्स चाहिए, ट्रांसक्रिप्शन शुरू कर दो। तो ये बेसिकली pathway होता है gpcr का। इसमें अलग-अलग मॉलिक्यूल्स आते हैं बीच में, तो जैसे अल्फा सब यूनिट, बट बेसिक वर्किंग इसकी यही है कि यहाँ से रिस्पॉन्स एलिसिट होता है, उस तरीके से फिर अल्फा सब यूनिट एक्टिवेट होती है। अल्फा सब यूनिट इन जनरल तो बेसिकली चेन रिएक्शन टाइप की है, इसको बोलते हैं हम signalling कैस्केड। ये होती है signalling कैस्केड, मतलब एक कर रहा है, एक के बाद दूसरा हो रहा है। बेसिकली डोमिनो इफेक्ट जैसे आपने देखा है ना, एक गिरता है तो दूसरा गिरता है, तीसरा गिरता है, उसी तरीके से जो ये एक सब यूनिट है ये दूसरे को एक्टिवेट करती है, फिर वो दूसरे को एक्टिवेट करता है, फिर वो दूसरे को एक्टिवेट करता है, इस तरीके से चलता जाता है। और बाद में क्या होता है, जब इसका फॉस्फेट फॉस्फेट छूट जाता है यहाँ से तो वापस जीटीपी में कन्वर्ट हो जाता है। तो जीडीपी क्या है, वापस अपनी नेटिव फॉर्म में आके ये इन दोनों से बाइंड कर जाता है, तो वापस अपने नॉर्मल कॉन्फ़िगरेशन में आ जाता है। तो इस तरीके से हमारा gpcr काम करता है। अब इसका एक रियल लाइफ एग्जांपल देख लेते हैं। तो gpcr रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट pathway है, उसे बोलते हैं epinephrine pathway. Epinephrine क्या है बेसिकली, उसका दूसरा नाम है एड्रेनलिन, आपको पता होगा। तो adrenaline pathway जो है, ये वाला जो टोटल pathway है, ये हम जो बोलते हैं फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स, फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स जो होता है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। हम इस pathway को देखेंगे कि इसमें gpcr कैसे काम करता है, क्या-क्या इसकी प्रोसेसेस होती हैं। तो फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स के लिए जो ये pathway होता है, इसमें gpcr का बहुत रोल है, इसमें इस मॉलिक्यूल का बहुत रोल है, एंड ये एक छोटी सी जो रिएक्शन होती है उसमें इसका भी बहुत रोल है। तो बेसिकली रिएक्शन क्या है, ये हमारे पास एटीपी है। अब एटीपी की साइक्लाइज्ड फॉर्म उसमें बनती है आगे कैस्केड करने के लिए। तो ये एडेनाइलिन साइक्लेज करके एक एंजाइम होती है जो एडी, एटीपी को साइक्लिक एएमपी में कन्वर्ट कर देती है, साइक्लिक एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट। तो ये एडेनोसिन मोनोफॉस्फेट हो गया, लेकिन साइक्लिक फॉर्म में आ गया। तो ये बहुत एक इंपॉर्टेंट इसमें सेकेंडरी मैसेंजर है। तो अब ये pathway को हम डिस्कवर करते हैं कि कैसे ये pathway काम करता है। तो अब हम बात करते हैं, जैसे कि अगर हम देखें, ये हमारी cell मेम्ब्रेन है, ये हमारी cell मेम्ब्रेन हो गई। इस cell मेम्ब्रेन पे यहाँ पे हमारे पास gpcr है, हमारा gpcr receptor है, ये इसके ट्रांसमेम्ब्रेन हेलिक्सेस हो गए। इस तरीके से यहाँ पे इसकी जो सब यूनिट्स हैं, यहाँ पे इसकी तीन सब यूनिट्स हो गई, अल्फा, देन यहाँ पे आ गई ये beta and this is gamma. अब क्या हुआ, अब इसको ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले एक मॉलिक्यूल आया epinephrine का, वो आके इस रिसेप्टर पे बाइंड कर गया, तो ये बाइंड हुआ, इसका मतलब यहाँ से ये एक्टिवेट हो गई, इसके कंफर्मेशन चेंज हुआ। इसके बाद ये जो है हमारा अल्फा सब यूनिट जो है, अल्फा सब यूनिट पे आके जीटीपी लग गया, तो अल्फा सब यूनिट हमारी एक्टिवेटेड हो चुकी। अब क्या है, अब एक एंजाइम होती है जो एडेनाइलेट साइक्लेस मैंने बताई, तो ऐसे करके एक एंजाइम अगर हमने यहाँ पे बताई एडेनाइल साइक्लेस, ये क्या करेगी, ये एटीपी को सीएएमपी में कन्वर्ट करेगी। तो ये एडेनाइल साइक्लेस करके एंजाइम है। तो ये जो अल्फा सब यूनिट एक्टिवेटेड हुई है, ये इन टर्न इस वाले उसको एक्टिवेट करेगी, एडेनाइल साइक्लेस इसको एक्टिवेट कर देगी। अब क्या होगा इससे, इससे ये होगा कि यहाँ पे जो एटीपी है ये एक एटीपी है, ये एटीपी मॉलिक्यूल कन्वर्ट हो जाएगा हमारा साइक्लिक एएमपी में। साइक्लिक एएमपी का स्ट्रक्चर मैंने ऊपर दिया है, उसको देख लीजिएगा। तो ये सीएएमपी मॉलिक्यूल में कन्वर्ट हो गया उसको उसको एक सीएएमपी मॉलिक्यूल में कन्वर्ट हो गया। इस तरीके से क्या होगा, अब ये सीएएमपी मॉलिक्यूल क्या करेगा, एक और प्रोटीन होता है जिसको हम बोलते हैं प्रोटीन काइनेस ए। अब प्रोटीन काइनेस ए क्या है, यहाँ पे देखिए आप, तो ये एक है हमारे पास प्रोटीन काइनेस ए, पीकेए हम इसे बोलते हैं। तो अब ये जो एडिनाइल, ये जो साइक्लिक एएमपी है, साइक्लिक एएमपी इन टर्न क्या करेगी, प्रोटीन काइनेस ए अभी क्या है, ये अभी ये है इनएक्टिव फॉर्म में, अभी ये इनएक्टिव फॉर्म में भरा पड़ा हुआ है। अब इसे क्या करेगी ये, इसको ये कर देगी एक्टिवेट। तो इससे प्रोटीन काइनेस ए हमारा एक्टिवेटेड फॉर्म में आ जाएगा। तो बेसिकली इस तरीके से हो रहा है, ये एक्टिव हो गया। अब वो किस वजह से एक्टिव हुआ, क्योंकि साइक्लिक एएमपी ने इस पे एक्ट किया, साइक्लिक एएमपी ने इसको एक्टिवेट कर दिया है पूरे तरीके से, तो ये साइक्लिक एएमपी से प्रोटीन काइनेस ए एक्टिवेट हो गया। इसके बाद क्या होगा, अब ये जो प्रोटीन काइनेस ए है, अब ये एक और एंजाइम को एक्टिवेट करेगा, और वो एंजाइम है हमारी फॉस्फोराइलेस काइनेस। नाम थोड़ा सा सुनने में टिपिकल लग रहा होगा, मैं लिख देता हूं फॉस्फोराइलेस काइनेस। तो इन टर्न ये फॉस्फोराइलेस काइनेस अभी इनएक्टिव है, ये इसे क्या करेगा, ये इसको कर देगा एक्टिवेट। अब ये प्रोटीन काइनेस ए दूसरी एंजाइम को एक्टिवेट कर रहा है जो है फॉस्फोराइलेस काइनेस। अब क्या होगा, ये फॉस्फोराइलेस काइनेस क्या करेगी, ये एक और दूसरी एंजाइम को एक्टिवेट करेगी इसके बाद, जो है ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेस। अब ये जो दूसरी एंजाइम इसके बाद एक्टिवेट हुई ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेस, ये हुई हमारी, ये अभी पहले इनएक्टिव थी, अब क्या होगी, ये हो जाएगी हमारी एक्टिवेट। अब ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेस एक्टिवेट हो गई यहां से, ये ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेस एक्टिवेट हो गई, वो किससे, फॉस्फोराइलेस काइनेस के एक्शन से। इसके एक्शन से ये जो ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेस है ये हो गई एक्टिव। अब ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेस क्या करेगी, ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेस का रिएक्शन अगर आप देखेंगे तो ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेस का रिएक्शन क्या है, अगर मैं इसको यहां से ऐसे ले जाऊं तो ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेस का रिएक्शन क्या है, इट कन्वर्ट्स ग्लाइकोजन. ग्लाइकोजन हमने बताया कि ग्लूकोज का पॉलीमर होता है कनेक्टेड काफी सारे, ग्लाइकोजन गेट्स कन्वर्टेड इनटू एक single glucose, glucose one phosphate molecule में, ग्लूकोज वन फॉस्फेट, तो G one P glucose one phosphate molecule में कन्वर्ट हो जाएगी। इसके बाद क्या होगा, बाकी और जो एंजाइम्स हैं अलग-अलग वो ग्लूकोज वन फॉस्फेट को ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देंगी।
वो फॉस्फेट को ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देंगी, ये ग्लूकोज आपका ब्लड स्ट्रीम में निकल जाएगा। तो ये जो ब्लड स्ट्रीम में ग्लूकोज निकला आपका, यहाँ पे ब्लड है, तो ब्लड स्ट्रीम में जो ग्लूकोज निकला यहाँ से आपका फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स एलिसिट होगा। तो ये टोटल आपका जो epinephrine वाला pathway, एड्रेनालिन काम कैसे करता है, वो इस वाली प्रोसेस से काम करता है। अब इसमें क्या है कि ये फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स इतना इफेक्टिव क्यों होता है, क्यों हमारे में एड्रेनालिन रश और जो ब्लड ग्लूकोज अचानक से जो स्पाइक करता है वो क्यों आता है, क्योंकि इसमें हर लेवल पे बहुत ही ज्यादा स्टिमुलेशन होता है। तो अगर इसका स्टिमुलेशन देखा जाए तो हर एक epinephrine मॉलिक्यूल जो बाइंड करता है, तो एक epinephrine मॉलिक्यूल जो बाइंड करता है उससे 20 सी ए एम पी मॉलिक्यूल बन जाते हैं। तो आप देख रहे हैं कि एक से एक epinephrine मॉलिक्यूल से 20 सी ए एम पी मॉलिक्यूल बन रहे हैं। तो ऐसे करते करते ये हर स्टेप पे, अब ये एक वो अलग-अलग प्रोटीन काइनेस ए को एक्टिवेट कर रहा है इस तरीके से, तो ये कैस्केड जो होती है ये स्ट्रांग होता जाता है, सिग्नल को स्ट्रांग करती जाती है। एक epinephrine मॉलिक्यूल 20 सी ए एम पी प्रोड्यूस कर रहा है, तो 20 सी ए एम पी का इफेक्ट कितना एम्पलीफाई हो गया। तो ऐसे करते करते धीरे धीरे एक एक करके ये रिस्पॉन्स आपका बढ़ता जाता है, उस वजह से ज़्यादा ब्लड में ग्लूकोज रिलीज होता है। तो ये आपका टोटल जो pathway था, epinephrine वाला pathway था, ये है जो gpcr जिसको कंडक्ट करता है। तो आज के वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। आज का जो मेरा क्वेश्चन है वो ये है कि अभी मैंने आपको gpcr pathway बताया, तो gpcr रिलेटेड pathway हमने कहा जो ATP gets converted into cAMP, क्या हो सकता है, क्या ऐसा पॉसिबल है कि एटीपी की जगह हम कोई और मॉलिक्यूल ले लें, मान लो जीटीपी कन्वर्ट हो सकता है क्या सीजीएमपी में, या कोई और मॉलिक्यूल, या थायमिन ट्राइफॉस्फेट ये सीटीएमपी में कन्वर्ट हो सकता है। इस तरीके से अगर ये क्या, क्या ये कन्वर्जन पॉसिबल है और क्या ये मॉलिक्यूल्स उसी रिस्पॉन्स को एलिसिट कर पाएंगे या नहीं, ये आप मुझे बताइएगा। Thank you very much for watching.